नमस्कार आप देख रहे हैं पर्यावरन पोस्ट और मैं हूँ आपके साज जोती निशाने हमने बच्पन से भुगोल के किताबों में पड़ा है कि हमारे भारतिय उप महादी तीनों और से समुद्र से घिरा है पश्चिम में अरब सागर, पूर्व में बंगाल की खाड़ी और दक्षिर में हिंद महासागर अब दिमाख में एक खटका आता है ये अरब सागर को सागर और हिंद महासागर को महासागर क्यों कहा जाता है दोनों ही तो समुंद्र है और दोनों पानी के अथा भंडार है तो फिर दोनों के लिए महासागर या सागर क्यों नहीं प्रियोग होता प्रशन सभाविक है और इसे जानने के लिए हम सबसे पहले जानना होगा समुंद्र या सागर और महासागर किसे कहते हैं पूरी दुनिया का लगभग 70% हिस्सा केवल पानी ही पानी है ये विशाल पानी के भंडार ही सागर और महासागर कहलाते हैं इनका पानी खारा होता है और पृत्वी पर जलवायू को सेमित करने में भोजन और ऑक्सीजन उपलब्द कराने में तथा साथी जै विविद्दा बनाये रखने में ये महत्पूर्ण भूमी का निभाते हैं पृत्वी पर स्थलों के समीब का वैविशाल जला निकाय जहां नदिया अपना जल खाली करती हैं सागर या समुंद्र कहलाता है ये महा सागरों की तुल्ला में कम गहरे होते हैं ये एक, दो या कभी-कभी तीनों और से स्थलों से घिरे होते हैं इनके पास में स्थित भवॉबॉलिक छेत्रों की जलवायू को ये काफी प्रभावित करते हैं विश में मुख्य सागर है, वो मद्य सागर, अरप सागर, लाल सागर, केपिसियन सागर और मृत सागर महा सागर प्रथी पर स्थित जलमंडल का मुख्य भाग होता है ये खारे पानी का विशाल छेत्र होता है, ये बहुत ही गैरे और विशाल होते हैं वास्तित में समुंद्र के पानी का विस्तार ही महाशागर की शुरुवात होती है ये प्राहे सलिये छेतरों से काफी दूर होते हैं प्रित्वी पर पांच महासागर है प्रशांक महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्टिक महासागर और अंटाक्टिक महासागर और अब बात करें सागर या समुंद्र और महासागर में क्या अंतर होता है तो समुंद्र या सागर सलो के निकट होते हैं जबकि महासागर प्राइस सलो से काफी दूर होते हैं सागरों में नदी अपने पानी को गिराती हैं जबकि महासागरों में सागर अपना पानी खाली करते हैं वास्तव में सागर और महासागर के वीच कोई ऐसी महीन रेखा नहीं खीची गई जो एकदम अलग-अलग कर दे सागर ही विस्तारता होकर महासागर का रूप लेते हैं सागर और महासागर के वीच का अंतर आपको कैसा लगा? कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहें पर्यावरन पोस्ट